नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों ये देख सकते हैं लेक्चर नंबर थ्री है और आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। ये हमारा लास्ट टॉपिक है और इसके बाद हम प्रैक्टिस क्वेश्चन करेंगे और आपको पता चल पड़, चल जाएगा प्रैक्टिस क्वेश्चंस को करके कि हमारा लेवल हम कहाँ पे स्टैंड कर रहे हैं। ठीक है, तो दोस्तों आइए इस जो हमारी फिक्टियस लैंग्वेज कोडिंग है इसको शुरू करते हैं। बहुत ही इजी सीरीज क्वेश्चन है और कोडिंग और डिकोडिंग में कई बार पूछ ली जाती है आपके एग्जाम में। अब लिखा है यहाँ पे, आप देखिए मैं यहाँ पे हाईलाइटर से हेडिंग लिख लेता हूँ, यहाँ पे कर देता हूँ इसको मार्क। देखिए यहाँ पे लिखा है यू आर ब्रेव, ये कोड रिटर्न किया जाता है इस लेटर पे। प्लीज इसको आप देखिएगा, जहाँ पे मैं टिक लिख रहा है एंड यू एंड मी, जो आपका यू एंड मी है उसको रिटर्न किया जाता है इस लेटर में। प्लीज ये जो मैंने पिंक कलर में किया हुआ है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन में आपसे पूछ लिया, इसमें पूछा है कि यू किसको रिप्रेजेंट करता है, यू क्या रिप्रेजेंट कर रहा है। अगी, अगर आप बिगिनर हैं तो आप पहले पूरा का पूरा लिखेंगे क्योंकि हम बिल्कुल कंप्लीट कोर्स करेंगे जो हमने ये सीरीज चलाई है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे है यू आर ब्रेव, इसने बोला ये कैसे लिखा गया है, ये लिखा है एम सा का, और वैसे ही आपका लिखा है यू एंड मी, पहला मैंने इजी एग्जांपल लिया हुआ है, आर रा ना मा, ये आपका लिया। ठीक है दोस्तों, अब दोस्तों यहाँ पे क्या चीज हमने हमसे पूछा है यू का मीनिंग, तो हमने यू ही फाइंड करना है, बाकी किसी चीज पे ध्यान नहीं देखना है। अब देखो दोस्तों दोनों में क्या चीज कॉमन है, यू कॉमन है, यू कॉमन है, तो यहां पे लिखो कॉमन। जो इन दोनों में कॉमन होगा वही आपका उत्तर होगा, आंसर होगा। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे एम है, सा है, यहाँ पे देखिए आप केवल माँ ही आपका कॉमन है, तो इट मीन्स यू का कोड क्या होगा, माँ होगा। ये सबसे आसान क्वेश्चन है और मैक्सिमम स्टूडेंट्स इसको गलत करके आ जाते हैं कई बार, और ये बैंकिंग लेवल में काफी ज्यादा पूछा जाता है जो भी Himachal Pradesh की एग्जामिनेशन होती है। ठीक है, अब दोस्तों ये हम लास्ट एग्जाम्पल है, इसके बाद प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन करेंगे डिफिकल्ट। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे मैंने लिखा है कि न्यू कोड किसको रेफर करता है, मेरे को सिर्फ न्यू पे ही क्लिक करना है, लेकिन देखिए मैंने न्यू देखा तो यहाँ पे न्यू सिर्फ एक ही जगह है, तो मेरे को यहाँ से ही पता चलेगा कि इन चारों में से ही यू क्या होगा, आ, यू सॉरी न्यू होगा, जो होगा आपका न्यू इन्हीं लेटर में से होगा। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए मैं देख रहा हूं आर तीनों में कॉमन है, तीनों में कॉमन है, दिखाई दे रहा है, आर मेरे को तीनों में कॉमन दिखाई दे रहा है, तो देखता हूं मैं यहाँ पे तीन ऐसी चीजें जो कॉमन है। अब देखिए यहाँ पे मिंक भी कॉमन है, मिंक भी कॉमन है, मिंक भी कॉमन है तीनों के, तो आर को आप काट सकते हैं कि आर तो नहीं होगा। अब हमारे पास आया मैंगोज नॉट रिप। अब मैं देख रहा हूं नॉट और नॉट, और अब रिप भी आप देख सकते हैं आर आई पी आई, ये भी आपकी तीन बार है, तीन बार है, तो तीन बार और कौन सी चीज है यहाँ पे, तो देख सकते हैं यहाँ पी ई है, पी ई है, पी ई है। आई थिंक यहाँ पे पी ई का कोड आर भी हो सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन हमने कैंसिल करते जाना है क्योंकि हमसे एन यू आई पूछा है, तो आर आई पी भी। अब मैंगो और नॉट पे हमने क्लिक करना है। अब नॉट और नॉट में इसमें दो कॉमन है, तो इन्हीं दोनों में हमने चेक करना है। तो देख सकते हैं यहाँ पे मे भी कॉमन है, मे भी कॉमन है, तो नॉट भी आपका नहीं होगा। तो न्यू का आपका जो होगा वो क्या होगा, मैंगोज आपका सही होगा। तो दोस्तों ये कई बार फिक्टस लैंग्वेज अकॉर्डिंग आपको पूछ ली जाती है और काफी इजी है आपके लिए, इसी मेथड से आपसे क्वेश्चन यहाँ पे पूछा जाता है। तो दोस्तों कोडिंग डी कोडिंग हमारा कंप्लीट होते हुए जो भी अरेंजमेंट बनता है, अगर फिलहाल फ्यूचर में कोई भी टीसीएस नया पैटर्न आता है तो आपको मैं नोट्स में अपडेट करके बता दूंगा, या तो जो हमारी साइट है उस पर भी वीडियो डाल दूंगा, ठीक है। अब दोस्तों अब आपका काम बनता है और ये आपके लिए रिवीजन भी सिद्ध रहेगा। अब दोस्तों यहाँ पे मैं अपने जो टॉपिक आपको करवा चुका हूँ, पहले आप इस क्वेश्चन को कीजिए। मैं आपको टेन सेकेंड, सॉरी मैं थर्टी सेकेंड का आपको वक्त दे रहा हूँ कि आप इसको सॉल्व कर दीजिए। दोस्तों आपको पता चल ही गया होगा कि इसमें क्या ट्रेंड किया गया है। अब मैं यहाँ पे पहले देखिए पैन 34 है, S E B I 39 है, तो मेरे से पूछा है कि प्लेन का जो कोड है वो क्या होगा। आप बताइए कि प्लेन का कोड क्या हो सकता है। अब देखिए दोस्तों मैं यहाँ पे पी ए एन, पी की वैल्यू कितनी है यहाँ पे 16, ए की वैल्यू कितनी है 1, एन की वैल्यू आपकी कितनी है 14, तो ये 34 है और ये मेरा 31 है। तो अभी कुछ मैं डिक्लेयर नहीं कर पा रहा कि यही पैटर्न फॉलो करेगा। चलो अब मैं दूसरे की ओर आ रहा हूँ। दूसरा आपका यहाँ पे क्या है, एस ई बी आई. मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ एस ई बी आई, ये आपका 39 है, ठीक है। इसमें आपके एस ई बी आई. अब देखो एस का आपको याद है 19 होता है, ई आपका 5 होता है, बी आपका 2 होता है और आई आपका 9 होता है। ये आपको माउथ में याद होने चाहिए। 19 प्लस 9 होते हैं हमारे 28, 30 और ये 35। अब दोस्तों यहाँ पे 35 टू 39 है, 31 से 34 है। प्रैक्टिस क्वेश्चन आप फंस गए, क्या क्या कर सकते हैं, आपको कुछ आइडिया लगा?
कई बार हम एग्जाम में फंस जाते हैं अगर हमने प्रैक्टिस क्वेश्चन सॉल्व नहीं। दोस्तों यहाँ पे देखिए डिजिट कितनी है, थ्री, तो इन्होंने क्या किया है, प्लस थ्री डिजिट किया है, और यहाँ पे कितनी है, फोर डिजिट है, तो यहाँ पे प्लस फोर डिजिट किया है, तब आपका थर्टी नाइन है। कोडिंग डिकोडिंग ऐसे क्वेश्चन ही फंसाएगा। तो यहाँ पे पता चल पड़ा। अब प्लेन का आपको पता ही है कि प्लेन अब हमने कैसे करना है। काफी इजी एग्जांपल दिया था मैंने ये, बट थोड़ा सा माइंड लगना था इसमें, थोड़ा सा, ज्यादा नहीं। पी की वैल्यू सिक्सटीन होती है। अब कई सोचेंगे कि ये वैल्यू कहाँ से, तो प्लीज जो पहले के लेक्चर है उनको अटेंड जरूर कीजिएगा। सीरियल वाइज आएंगे तभी आपको ये समझ आएगा लेक्चर। ट्वेल्व, ए की वैल्यू है वन, एन की वैल्यू है फोर्टीन, ई की वैल्यू है फाइव, ये आपको माउथ में याद होनी चाहिए। सोलह प्लस बारह अट्ठाईस, उनतीस, उनतीस और पाँच चौंतीस, और ये बन गया आपका फोर्टी एट। आप प्लीज खुद से भी कर लीजिएगा अगर मुझसे कई बार अगर गलती हो जाए तो। फोर्टी एट है तो फोर्टी एट में कितने डिजिट मैंने प्लस करने हैं, one two three four five plus five digit, तब जाके आपका आंसर आएगा। क्या आ सकता है आपका आंसर बताइए, ये आएगा आपका फिफ्टी थ्री यहाँ पे आंसर। तो ये प्रीवियस ईयर में पूछा गया क्वेश्चन था, ये आपका अरेंजमेंट बेस्ड के ऊपर था क्वेश्चन। अब दोस्तों ये प्रैक्टिस क्वेश्चंस है, अभी बहुत क्वेश्चन मैं आपको इसमें करवाऊंगा। तो दोस्तों अब मैं फिर से आपको दे रहा हूं केवल दस सेकंड का ही टाइम, आप खुद से ट्राई कीजिए। अब दोस्तों ये क्वेश्चन है, आई होप आपने कर लिया होगा। अब जो भी आपने, चाहे आप वीडियो हो, मैं यहाँ पे टाइम आपको कम इसलिए दे रहा हूँ क्योंकि एग्जाम आपको केवल इतना ही समय देगा, इससे ऊपर नहीं देगा। अब एंड है ई एन डी, एंड की वैल्यू कितनी है, सिक्सटी टू है। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए, अगर मैं वन पे जाता हूँ तो ये बहुत इम्पॉसिबल है मेरे लिए पहुंचना, बहुत ही इम्पॉसिबल। तो मैं कैसे इसमें पहुंच सकता हूँ, क्योंकि वन है, ये फोर्टीन है, फिफ्टीन है, तो नहीं पहुंच पा रहा। तो अगर मैं मान लीजिए मैं इसका अपोजिट कर लेता हूँ, ए का उल्टा होता है जेड, एन का उल्टा होता है एम, डी का उल्टा होता है डब्ल्यू। दिल्ली वाले ट्रिक बताया था, एम एन का आपको पता है होना चाहिए ए जेड। अगर मान लीजिए इसकी वैल्यू छब्बीस है, ये मैंने अभी अपनी तरफ से लगाया कि ऐसा हो सकता है, कुछ और भी लग सकता है अभी, क्योंकि आपने करते रहना है कि जैसे आपको हिंट मिल जाएगा अगर आप लिखते रहेंगे। प्लस थर्टीन करेंगे, प्लस ट्वेंटी थ्री करेंगे। अब देखिए ये जब आप इसको प्लस करेंगे थ्री थ्री सिक्स और ये ट्वेल्व और ये आपका बन गया सिक्सटी टू। तो ये यहाँ पे अब हमें चेक करने की ज़रूरत ही नहीं है क्योंकि ये हमारा ऐसे बन रहा है। अब वैसे ही आप ए आर ई का चेक करें, क्योंकि एक अगर आपका मैच हो गया बिल्कुल करेक्ट तो दूसरा भी वही होगा। तो दूसरा मैं नहीं करूंगा क्योंकि एग्जाम में इतना टाइम नहीं होगा। तो बॉय का उल्टा है, बी का उल्टा मुझे पता है वाई है, और ओ का उल्टा है लव एल ओ और वाई का उल्टा क्या है, बाय। तो दोस्तों कई इसको ऐसे भी करते हैं, मैं बताऊं एक और ट्रिक भी है इसका, कई बार टीचर्स बताते हैं अदर भी कि इसको क्या करते हैं हम 27 से माइनस करते हैं, 27 माइनस करते हैं जो आपकी डिजिट होती है, 27 माइनस वन, तो ये आपका आ गया 26। 27 माइनस, अगर मान लीजिए मैं यहाँ पे आपको समझा रहा हूँ, मान लीजिए आपको ए का अपोजिट नहीं लग रहा पता कि ए का अपोजिट क्या है, तो आपने पता है क्या करना है, 27 से उसको माइनस करना है। ए की वैल्यू क्या है माइनस वन, तो 26 इसका अपोजिट रहेगा। ये भी एक ट्रिक है। एन है, एन का अपोजिट पता करना है तो 27 से मैं 14 को माइनस करूंगा तो 13। ये हम 27 होते आपके 26 लेटर है, लेकिन उससे एक डिजिट ज्यादा से हमें माइनस करना पड़ता है, जिस कारण हमें उसकी अपोजिट डिजिट भी पता चल पड़ती है। ये मेथड भी आप प्लीज नोट कर लीजिएगा, ये मैंने आई होप आपको बताया नहीं है। तो डी की वैल्यू भी अब आपको पता है, अपोजिट कैसे लगा होता है, सताइस माइनस डी की वैल्यू कितनी होती है, 4 होती है, तो डी का उल्टा 23 आ गया, दिल्ली वाले 23 किसका होता है, डब्ल्यू का होता है। तो इस तरीके से भी आप कर सकते हैं। तो मैंने इस तरीके से किया अभी। अभी वाई है बाय, वाई मुझे पता है डब्ल्यू एक्स वाई जेड, तो ये 25 होगा, और एल का तो मुझे पता है लव 12, और बी का तो आपको पता ही है प्लस टू, तो ये बन गया आपका 14, और ये हो जाएगा आपका 39 इसका आंसर। तो दोस्तों प्लीज़ इस मेथड को भी आप अपने नोट्स में प्लीज़ नोट कर लीजिएगा। अब दोस्तों एक ये प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस हैं, अभी थोड़ा सा मैं इजी दे रहा हूं, इसके आगे अभी आपको डिफिकल्ट भी आना शुरू हो जाएंगे। अब यहाँ पे देखिए बी होल्ड को इस तरीके से लिखा है, इनडीड को इस तरीके से लिखा है, तो आपके मन में आ गया कि ये अरेंजमेंट बेस्ड के ऊपर है, क्योंकि देखिए सेम ही डिजिट है। अब देखिए यहाँ पे क्या लिखा है इसने, बी डी। पेपर में सीधे ये नहीं करना होता कि हमने सॉल्व करना। अब देखिए यहाँ पे बी के बाद डी आया, फिर ई आया, फिर एच आया, फिर एल आया। मेरे आईडी से अल्फाबेट चला हुआ है। अब मैं दूसरे में देखता हूँ डी डी, फिर ई ई आया तो अल्फाबेट में। तो कोर्स भी हमारा किस तरीके में चला हो, अल्फाबेट पहले छोटा फिर बड़ा। मान लीजिए आपको दिक्कत आ रही है कि मेरे से छोटा नहीं फाइंड कर पा रहा हूँ, तो आप इनकी नंबरिंग लिख लीजिए अगर आपको याद है, नहीं तो ऐसे फाइंड करते रहिए। आ, ये 21 है, ये 18 है, ये 19 है, ये 5 है। अब सी पहले पे मुझे पता है 3 कैंसिल, फिर ई आएगा, उसके बाद ये भी कैंसिल, ये भी कैंसिल, फिर उसके बाद इसमें छोटा कौन सा है, ओ छोटा है, ओ भी कैंसिल, फिर आपका यहाँ पे है यू, हाँ, फिर आएगा आपका आर, फिर आएगा एस यू। तो ये आपका यहाँ पे आंसर रहेगा। ठीक है, तो देखिए अगर आपने प्रैक्टिस की है जो प्रीवियस लेक्चर के, आप इसको इजीली सॉल्व कर पाएंगे। देखिए इजी सा क्वेश्चन है। अब देखिए यहाँ पे थोड़ा सा एक और क्वेश्चन दिया जा रहा है, ये इस टाइप में क्वेश्चन काफी ज्यादा पूछे जाते हैं। अब फॉक्स है 108 है, सोप है 148, तो अपसाइड क्या होगा, आंसर बताइए।
आपको वीडियो को आप प्लीज़ पॉज कर लीजिए, फिर आप इसको सॉल्व कीजिएगा। आई होप आपने वीडियो को पॉज किया होगा और इसको सॉल्व किया होगा। अब दोस्तों मैं यहाँ पे एफ ओ एक्स, फॉक्स मेरा 108 है, फॉक्स कितना है 108 है। हम्म, एफ मेरा 6 होता है, ये 15 होता है, 21 और 21, तब भी 108 तक मेरा पहुंचना इम्पॉसिबल है। अगर मैं इसको इसके डिजिटल से भी प्लस या मल्टीप्लाई कर दूं तब भी मेरा नहीं बन रहा है। देखिए जैसे मैं इसको 6 कर रहा हूँ, इसको 15 और इसको डब्ल्यू एक्स, एक्स आपकी 24 होती है और ये 29 है, सॉरी 39 हो जाएगा। ये 39 प्लस 6 आपका कितना हो जाएगा 45। 45 को मल्टीप्लाई करेंगे 3 से, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, वन थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, थर्टीन, वन थर्टी फाइव तो अप्रॉक्स नहीं आ रहा है। तो मैं एक और ट्रिक इस पर अपनाना चाहूँगा कि मैं इसका पहले अपोजिट लेता हूँ। एफ का ही उल्टा आपको पता था मैंने, फूफा जी जो नाराज़ हो जाते हैं, ओ का उल्टा लव, एल ओ, ये तो किसी को नहीं भूलेगा, और एक्स का क्या होता है क्रक्स, जो एक चिप्स का नाम है। अब मुझे यहाँ पे यू की वैल्यू, पहले मैं जो हमने सीखा है वही लगाना है पहले, क्योंकि मुझे पता है अरेंजमेंट बेस्ड पे है, तो मैं अरेंजमेंट बेस का जितना भी मेथड होगा मैं उसको ही अप्लाई करूंगा ताकि मेरा आंसर बन जाए। ऐसा नहीं है कि इस पे आपने कोडिंग वाला लगा दिया तब आपको नहीं आएगा ये जो अरेंजमेंट, मैंने तभी आपको ये टॉपिक लिखा हुआ है कि ये इस बेस का क्वेश्चन आएगा आपको। अब यू का क्या नंबर होता है, डब्ल्यू एक्स, सॉरी यू हाँ 21 ये बताया था मैंने, एल का पता है 12 और सी का पता है 3। तो इसको जब मैं प्लस करता हूं तो ये आएगा 15, 15 में से 5 ये 6, अच्छा अच्छा ये कितना बना है 15, ये 36 बन गया। हाँ तो दोस्तों ये बन सकता है, देखिए 36 आ गया। टोटल डिजिट कितनी है यहाँ पे, टोटल डिजिट 3 डिजिट, यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ 3 डिजिट फॉक्स, तो ये मेरा आ रहा है थ्री सिक्स एटीन, वन थ्री थ्री नाइन। तो इस तरीके का ट्रेंड भी पूछ लिया है इन्होंने। तो मैंने बोला है कि अगर तुम्हें पता लग जाना चाहिए कि ये अरेंजमेंट बेस्ड का है तो मैंने उसी तरीके से चलना है। क्वेश्चन आपको हिंट देता रहेगा जैसे आप खुद से सॉल्व करते रहेंगे। अब यहां से पता चल गया मेरे को। अब मैं दोस्तों यहाँ पे जो भी है मैं सोप के ऊपर आऊंगा, एस ओ सॉरी सोप नहीं करूंगा, आप करना होगा आपने कर लीजिएगा, क्योंकि एक फॉलो हो गया तो दूसरे को फॉलो करने की जरूरत नहीं है। अप साइड, अब देखिए अभी मैंने एक ट्रिक बताया, किसी को नंबर नहीं रहा रहा याद, तो मतलब इसका उल्टा क्या है, तो मैंने क्या बोला 27 से इसको माइनस कर दो, यू की वैल्यू कितनी है, यू की वैल्यू कितनी है 21 है, सही बोल रहा हूं कि गलत बोल रहा हूं, यू की वैल्यू 21 है तो ये 6 आएगा, तो 21 में से पी की वैल्यू 16 होती है तो करेंगे 27 से करेंगे, सॉरी 27 से करेंगे, तो ये आपका 9 आ जाएगा, टेन इलेवन सॉरी इलेवन आएगा, ये पता नहीं क्या कर रहा हूं मैं। और यहाँ पे एस आपका 19 होता है, 27 माइनस 19, कईयों को मैंने ऐसे ही बताया हाई स्कूल, आप उस तरीके से भी पता लगा सकते हैं कि एस का उल्टा आ, क्या होता है, एच होता है, तो एच की वैल्यू कितनी होती है 8 होती है, तो मैं उस तरीके से भी कर सकता हूँ। अब आई का उल्टा मुझे पता है इंफ्रा रे आई का उल्टा आर होता है, लेकिन अगर मैं 27 माइनस नाइन करता हूं तो 18 आएगा, आर की वैल्यू भी 18। और अब मैं यहाँ से लिख रहा हूँ डी का उल्टा दिल्ली वाले, वाले की वैल्यू होती है 23, आप 27 माइनस फोर कर सकते हैं तो 23 ही आएगा। आप 27 माइनस फाइव करेंगे आप कितना आएगा, ट्वेंटी, ट्वेंटी सेवन माइनस कितना करेंगे, फाइव करेंगे 22। लव, ये ट्रिक पड़ा था L O V E, V का उल्टा क्या, ई का उल्टा क्या है, वी है, तो वी की वैल्यू कितनी है 22। तो इस तरीके से भी आप कर सकते हैं। अब जल्दी से इसको आपने प्लस करना है, ये सतारह, सतारह प्लस आठ कितना बनेगा, पच्चीस, ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव से मैं इसको कर लेता हूं पहले, ये बन जाएगा फोर्टी सेवन, फोर्टी सेवन से थ्री यहाँ पे गया तो दस, यहाँ पे सत्तर, सेवेंटी, सेवेंटी से आप इसको ऐड करेंगे, इसको ऐड करेंगे तो कितना आएगा आपको, सेवेंटी, एटी एट आपका आ जाएगा। और डिजिट कितनी है, one two three four five six, आपकी कितनी डिजिट है, सिक्स डिजिट है, वन नहीं नहीं one two three four five six, six digit है, सिक्स से इसको मल्टीप्लाई कर दो, सिक्स एट जा कितने होते हैं फोर्टी एट। कई यहाँ पे देखेंगे एट्टी एट आ गया, हाँ जी ठीक कर दिया। तो कई बार जल्दबाजी में भी आप ऐसा मत करिएगा। सिक्स एट जा फोर्टी एट, फोर गया, सिक्स एट जा forty eight, forty nine, fifty, fifty one, fifty two, five twenty eight आपका answer option B is correct. Easy question था, थोड़ा सा कैलकुलेटिव था। मैंने आज आपको बताया कि अपोजिट डिजिट्स को भी आप कैसे फाइंड कर सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ पे एक और है, ये आप खुद ही करेंगे। मैं ये आपको कैसा लग रहा है कि ये कैसा पैटर्न है, पहले मुझे देख के यही लग रहा है कि ये अरेंजमेंट बेस्ड है, क्योंकि कोडिंग बेस्ड तो सभी कर लेते हैं कि इतना इतना है। अब यहाँ पे देखिए कोडिंग बेस्ड है, मैं एक ही सॉल्व करूंगा सी वाई वाला पहले, C Y T O S K E L T O N, इतना बड़ा लेटर आ गया, आप कंफ्यूज हो जाएंगे। तो इसको आप ब्रेक कीजिए छोटे छोटे पार्ट में, जैसे कि थ्री पार्ट्स में कर लिया, टू पार्ट्स में कर लिया, या फोर पार्ट्स में आप कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे मेरे को टी वाई सी, यहाँ पे मेरे को ये लग रहा है सेम है, तो मैं इसको ऐसे कर लेता हूँ, मेरे को लग रहा है क्वेश्चन को देख के। अब वैसे ही मैं यहाँ पे कर रहा हूँ, इसके बाद मैं कर रहा हूँ के एस ओ, ये भी मैं कर रहा हूँ, बिल्कुल सेम है। फिर आपका आता है एल ई एन ओ टी, देखिए मेरे को सेम लग रहा है। अब देखो मैं यहाँ पे देख सकता हूँ, पहले बड़ा तो यहाँ पे वाई है, वाई आना चाहिए था, लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं हुआ, नहीं हुआ तो यहाँ पे देख सकता हूँ मैं, ये सी इधर गया, टी इधर गया, वाई इधर गया, क्योंकि अल्फाबेट रिवर्स ऑर्डर कुछ भी नहीं लगेगा, क्योंकि ट्रेंड देखिए पहले टी छोटा आ रहा है, फिर उसके बाद बड़ा आ रहा है, फिर छोटा आ रहा है, तो ये फॉलो नहीं कर रहा है, क्योंकि सभी में सेम फॉलो होना चाहिए। अब वैसे ही मेरा ओ में भी वही फॉलो हो रहा है पैटर्न, के में भी वही, एस में भी वही, वही फॉलो हो रहा है। वैसा ही अब देखिए आप यहां तक आपका क्या हो रहा है, सेम फॉलो हो रहा है। अब यहाँ पे आपके यहाँ तक पहुंच गया है। अब मैंने यहाँ पे स्पेलिंग ठीक लिखी है, हाँ, L E L E N, सी वाई टी, एक minute, O S K E L T O N S K, ठीक है। वैसे लिखा मैंने टी वाई सी के के एस ओ। हाँ, मुझे यहाँ पे लगा ही था कि कुछ तो कुछ यहाँ पे गड़बड़ लग रही थी, क्योंकि मैंने यहाँ पे एक लेटर नहीं लिखा है ई एल ई। प्लीज़ आप इसको देख लीजिएगा, ई एल ई। कई बार ऐसी भी गलती हो जाती है। तो यहाँ पे आप देखिए, इसको भी मैं थ्री में ब्रेक कर रहा हूँ, E L E N O T. तो यहाँ पे ये छोटा सा, हाँ, एक लेटर इसमें ज्यादा है। तो देखिए आप, ई भी ऐसे फॉलो हुआ है, एल आपका ऐसे आया हुआ है। अब यहाँ पे टी का आपका ये फंडा पड़ गया है कि टी को कैसे हम एडजस्ट करें। यहाँ पे टी ही है। एक मिनट मैं क्वेश्चन को चेक कर रहा हूँ। S O K A L E T E E O N, ये टी है, यहाँ पे आपका ई है, यहाँ पे आपका एल है, यहाँ पे ओ है, यहाँ पे ओ। तो दोस्तों यहाँ पे आपका ई है, ई ही होगा। सॉरी, यहाँ पे क्वेश्चन में मिस प्रिंट है, मैं गलती से हो गया, यहाँ पे ये ई ही होगा। तो देखिए ये ई है और ये ई। अब तो मैं इसको फिर से लिख देता हूँ, जैसे कि यहाँ पे के तक मैंने लिख लिया था, अब मैं फिर से लिख रहा हूँ ई एल ई। कई बार जल्दी जल्दी में गलती भी हो जाती है, और तो इस बात का भी आप ध्यान रखिएगा। के एस ओ, अब ई एल ई मैंने यहाँ शायद ये लिख दिया, हाँ वैसा ही आपका यहाँ पे आ गया है E L E N O T. अब देखिए यहाँ पे एक लेटर नहीं दिया है, प्लीज इसका याद रखिए। तो ये भी देखिए इस तरीके का फॉलो हुआ है, तो आई थिंक ओ भी ऐसे और एन भी ऐसे। तो वैसे ही मैं बिल्कुल सही यहाँ पे वही लिख दूंगा, A L L I T E, यहाँ पे लिख देता हूं मैं R A T I O N. अब मुझे ट्रेंड पता है इसका कैसे है, ऐसे है, ऐसे है, ए यहाँ पे आएगा, एल यहाँ पे आएगा, ये वाला लेटर यहाँ पे आएगा, आई इधर आएगा, ई इधर आएगा, टी इधर आएगा, क्योंकि यही ट्रेंड चला है। जब सभी में सीरीज फॉलो हो रही है तो आई, वही आपका आंसर होगा। आर ऐसे आएगा, टी आपका ऐसे आएगा, ए आपका ऐसे आएगा। यहाँ पे बढ़िया है कि थ्री लेटर्स है, तब आप ऐसे कर लेंगे I N और ओ। तो यहाँ से हमने ये भी सीखा कि कई बार ऐसे डिजिट आप लिखेंगे तो ध्यानपूर्वक जरूर देखें और ऐसी गलती ना करें। तो ये आपका यहाँ पे, यहाँ पे आंसर आ गया L L A E T I, और मैं देख रहा हूं ये आंसर बिल्कुल ही सही है। ठीक है, अब इसके बाद एक और क्वेश्चन है, ये आपके लिए मैं होमवर्क दूं, देख होमवर्क है आपके लिए, बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, फिजिक्स है, अरेंजमेंट बेस्ड का है, मैंने काफ़ी क्वेश्चन आपको करवा दिए। अब एक थोड़ा सा आपके लिए एक ट्रिकी सा क्वेश्चन है, इसके लिए मैं आपको एक मिनट दे दूंगा, ये मैंने जान पूछ के डाला है, आप इसमें सोचिए। अभी मैं एक मिनट पूरा दूंगा, इसमें सोचिएगा जरूर।
आज का ये लास्ट क्वेश्चन है। और दोस्तों आपने इसमें, आपने क्या करना है, जैसे आपका ये टॉपिक कंप्लीट हो गया, ऐसा नहीं है कि हाँ यही देखा और कुछ नहीं किया। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जिस भी बुक्स को आप फॉलो कर रहे हैं, जिस भी बुक को कर रहे हैं ना फॉलो, उसके आप कम से कम पचास क्वेश्चन लगा लीजिए और आपका ये टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा पूरा का पूरा। लेकिन अभी भी कंप्लीट नहीं हुआ है, क्यों? आपको प्रैक्टिस क्वेश्चन करने हैं, थोड़े बहुत मैंने करवा दिए कि किस किस टाइप से में आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है। तो ऐसा है, अभी जो एग्जाम के टाइम देख रहा है उसके लिए ये सफिशियंट है, लेकिन जिसके पास समय है तो प्लीज़ प्रीवियस ईयर लगा लीजिएगा, और जिससे आप, आपकी जो प्रेपरेशन है वो बहुत बढ़िया हो जाएगी। तो आई होप आपने ये क्वेश्चन किया होगा। तो दोस्तों इस क्वेश्चन में मैं थोड़ा सा फंसा था, कम से कम मैंने डेढ़ मिनट लगा दिया था कि बना कैसे ये। अब मुझे यहाँ देखिए क्रस्ट है, मैं देख रहा था कि सी की वैल्यू तो थ्री है और ये इन्होंने ये दे दिया twenty, nineteen, twenty one, one eight three. अब देखो एग्जामिनर क्या करेगा, अब जो नया नया होगा वो देखेगा यार थ्री से ट्वेंटी कैसे पहुंचे, एटीन से तो एक पहुंच पा रहा हूं मैं। तो अब दोस्तों यहाँ पे देखिएगा इन्होंने क्या किया है, आपने क्या करना है, लेटर लिख लो पहले। देखो टी ट्वेंटी का क्या होता है टी, और नाइनटीन का क्या होता है एस, ये आपको पता होना चाहिए। ट्वेंटी वन का क्या होता है यू, एटीन का क्या होता है आर, और ये क्या होता है सी। इन्होंने आपको उल्टा ही क्वेश्चन दे दिया। मैं, मुझे यहाँ पे ये था कि मैं पता क्या कर रहा था, मैं यहाँ पे सी से प्लस का जोड़ रहा था कि इसमें इतना जोड़े इतना जोड़े, लेकिन फिर मैं देख रहा था कि यार ये तो सी की वैल्यू थ्री लग रही है, तो ये देखो ये ट्रेंड इन्होंने पूछ लिया। वैसे ही इधर देखो बी तुम्हारा दो होता है तो दो देखो लास्ट में है, एल तुम्हारा कितना होता है बारह होता है तो बारह यहाँ पे लिखा है। तो वही है प्लास्टिक का क्या होगा, मैं कुछ नहीं करूंगा, मैं देख रहा हूं कि पी को ले जाओ लास्ट में, फिर एल लिखेंगे हम, फिर हम ए लिखेंगे, आ, फिर हम एस लिखेंगे, फिर टी लिखेंगे, फिर आई लिखेंगे, फिर हम सी लिखेंगे। देखिए कितना इजी सा क्वेश्चन इन्होंने, इन्होंने हमसे पूछा है। तो इसका आएगा पी की वैल्यू सिक्सटीन, एल की वैल्यू ट्वेल्व, ए की वैल्यू वन, एस की वैल्यू नाइनटीन, टी की वैल्यू ट्वेंटी, आई की वैल्यू नाइन, सी की वैल्यू थ्री। तो ये आपका आंसर है। तो देख सकते हो आप कितना ईजी क्वेश्चन था, और अगर आपने देखा होगा तो आपको ये थोड़ा सा आई थिंक टाइम लगा ही होगा। तो दोस्तों पहले ये है कि नोट्स आपको कोर्स जैसे है साइट पे है, अवेलेबल है, बिल्कुल हमने उस वे में बनाया हुआ है ये कोर्स कि आपको कहीं और जाने की ज़रूरत ना पड़े। और ये है कि सफिशियंट है हर एक एग्जाम के लिए। सफिशियंट तब है जब आप उस एग्जाम के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस लगाएंगे। और मैं आपको बोल दूं कि फिफ्टी हंड्रेड बोल रहा हूं, बोलता हूं, लेकिन फिफ्टी प्लस तो लगा ही लीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय हिमाचल। मिलते हैं अगले टॉपिक के साथ।